नमस्कार विवर्ज मेरा नाम है आयोश शर्मा आप मेरे साथ देख रहे हैं सुराज मेडिया निट्वर्क इस वक्त की सबसे वड़ी खबर आ रही है देश के सबसे जादा अबादी वाले राज्य है उत्तर प्रदेश से जहां एक और पूरे देश में चुनावी गर्मा गर की पार्टियों का एक सक्त रुख भी सामने आया है कि चुनाव से पहले केवल वोटर्स को एक लॉलिपॉप दी जा रही है परंतु बड़ी खबर आपको बता दे कि इस वक्त उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आधितनाजी द्वारा एहलान किया गया है कि प्र की कटोती उसके रेट पर योगी सरकार द्वारा की जा रही है जिससे उनकी सिचाई का खर्च बिलकुल आधा हो जाएगा इसका सीधा सीधा फायदा प्रदेश के 13 लाख किसानों को होने जा रहा है आपको बता दे कि इस नई योजना के लिए उत्तर प्रदेश सरकार जली दी जाती है वहीं उत्तर प्रदेश में किसानों को 2-7 रुपे प्रती यूनिट चार्ज देना पड़ता था जो फिक्स चार्ज भी है वो भी 70-130 रुपे प्रती होर्स पावर माना गया है इसी को लेकर सभी विपक्षी पार्टिया समय समय पर राज्य सरकार को घेरती रही है और जैसा कि आप सब जानते हैं कि विधान सबा चुनाव यूपी में नस्दीक आ रहे है और भारते जंता पार्टी हमलावर रुख से इस बार यूपी चुनाव की तयारी कर रही है भाजपा के सभी बड़े नेता इस वक्त मैदान में उतर कर उत्तर प्रदेश जी किसानों को मुफ्त बिजली देंगे इसलिए योगी सरकार ने अधिसूचना जारी होने से पहले ही 50% बिजली के दरों में कटोती करने का फैसला लिया है जिसको लेकर प्रदेश के किसानों में एक खुशी की लहर दोड़ पड़ी है क्योंकि उनकी सिचाई का खर्च सीधा सीधा आदा होता हुआ नजरा रहा है। पड़ेगा इसके अलावा जो फिक्स चार्ज है वो भी 70 रुपे से घटा कर 35 रुपे कर दिया जाएगा जिसके चलते उनकी जो लागत है खेती की वो बिलकुल आधी हो रही है इस पूरे फैसले के बारे में और खास तोर पर चुनाव से पहले लिए गए इसके संबंद में आपका क्या कहना है ये आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर बताएं इस वीडियो को जाए साथ शेयर करें और हमारे चैनल सुराज मीडिया नेटवर्क को सब्सक्राइब करना ना भूले प्रूले झाल